हरे कृष्णा, गणपति बप्पा की जय। हिंदू धर्म में भगवान श्री गणेश जी को प्रथम पूजनीय माना जाता है और वह सभी गणों के स्वामी हैं। गणेश भगवान की पूजा करने से न केवल सुख समृद्धि बल्कि ज्ञान की भी प्राप्ति होती है। किसी भी नए काम की शुरुआत अगर गणेश भगवान का नाम लेकर की जाए तो वह कार्य हमेशा सफल होता है। वैसे तो हर दिन ही गणेश भगवान की पूजा की जाती है, लेकिन सप्ताह में बुधवार का दिन भगवान की पूजा के लिए समर्पित होता है और वहीं विशेष फलों की प्राप्ति के लिए भाद्रपद माह और भी शुभ माना जाता है। हिंदू धर्म में भाद्रपद मास को भगवान गणेश जी के जन्म से जुड़ा बताया गया है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन ही भगवान श्री गणेश जी का जन्म हुआ था, इसलिए हर साल इस तिथि को एक उत्सव के रूप में मनाया जाता है जो लगभग 10 दिनों तक चलता है और जिसे गणेशोत्सव भी कहते हैं। इस साल गणेश चतुर्थी का ये पावन उत्सव 7 सितंबर से शुरू होगा, जबकि गणेश विसर्जन यानी अनंत चतुर्दशी 17 सितंबर के दिन होगा। गणेश चतुर्थी के दिन भक्त अपनी अपनी सामर्थ्य और श्रद्धा के अनुसार गणेश भगवान की मूर्ति को अपने घर पर स्थापित करते हैं, विराजित करते हैं और विधि विधान से उनकी पूजा करते हैं। इस दौरान भगवान गणेश की पूजा करने से सभी बाधाओं से मुक्ति मिलती है। गणेश चतुर्थी के दिन इस बार ब्रह्मयोग और चित्रा नक्षत्र का निर्माण हो रहा है, जो कि इस तिथि के महत्व को और अधिक बढ़ा रहे हैं। ऐसे में चलिए आपको बता देते हैं चतुर्थी के शुभ मुहूर्त के बारे में। गणपति बप्पा की मूर्ति को कुछ लोग डेढ़ दिन के लिए, तीन दिन, पाँच, सात या फिर ग्यारह दिन के लिए स्थापित करते हैं। ऐसे में इन सभी दिनों में गणेश विसर्जन का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, इसके बारे में आपको हमारे इस वीडियो के लास्ट में जानने को मिलेगा। इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय भी जरूर लिखिएगा। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी के दिन एक बात का ध्यान सभी भक्तों को रखना चाहिए कि इस दिन भगवान गणेश जी की पूजा करने के बाद रात के समय चंद्र देवता के दर्शन नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से झूठा कलंक लगता है। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 6 सितंबर शुक्रवार की दोपहर तीन बजकर दो मिनट से और 7 सितंबर शनिवार की शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए 7 सितंबर को ही चतुर्थी का उत्सव मनाया जाएगा। 7 सितंबर शनिवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर चौदह मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर चौंतीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर अड़तीस मिनट से पाँच बजकर छब्बीस मिनट, अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। ब्रह्म योग रात ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। बाद में इंद्रयोग प्रारंभ हो जाएगा। इस दिन राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे तक रहेगा। गणेश भगवान की पूजा का और स्थापना का सबसे शुभ मुहूर्त 7 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा।
गणेश भगवान की पूजा तीनों पहर की जाती है, सुबह, मध्याह्न और शाम के समय। गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रोदय सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट पर होगा और चंद्रास्त रात आठ बजकर सत्तावन मिनट पर होगा। चतुर्थी के व्रत में भगवान गणेश जी के अलावा चंद्र देवता की पूजा की जाती है। तो इस दिन रात को चंद्र देवता को अर्घ देते समय चंद्र देवता की ओर देखे बिना ही, उनके दर्शन किए बिना ही पूजा करनी चाहिए, अर्घ देना चाहिए। आज के दिन गणेश भगवान की प्रतिमा को पूरी तरह से लाल या पीले वस्त्र से ढककर घर के अंदर लाना चाहिए। जिस प्रतिमा में गणेश भगवान की सूंड दाईं तरफ मुड़ी हुई और उनके हाथ में लड्डू या मोदक विराजमान होते हैं, ऐसी प्रतिमा पूजा करने के लिए बहुत ही शुभ फलदायी होती है। इसके अलावा गणेश भगवान जी की प्रतिमा बैठी हुई हो, साथ में मूषक भी विराजमान हो, ऐसी ही प्रतिमा का चुनाव करना चाहिए। ganesh sthapana के दौरान घर में किसी प्रकार का तामसिक भोजन नहीं बनाना चाहिए, केवल सात्विक भोजन ही बनाना चाहिए और गणेश भगवान जी को तीनों पहर भोग भी लगाना चाहिए। अब जानते हैं विसर्जन के शुभ मुहूर्त के बारे में, जो कि अनंत चतुर्दशी का मुहूर्त रहेगा। इस दिन गणेश विसर्जन का शुभ मुहूर्त सुबह का मुहूर्त है नौ बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट। दोपहर का शुभ मुहूर्त दोपहर तीन बजकर उन्नीस मिनट से चार बजकर इकतालीस मिनट और शाम का शुभ मुहूर्त रहेगा शाम सात बजकर इक्यावन मिनट से रात नौ बजकर उन्नीस मिनट। गणेश भगवान जी की प्रतिमा को हमेशा विषम दिनों के लिए ही विराजित करना चाहिए और विषम दिनों पर ही उनका विसर्जन करना चाहिए। गणेश चतुर्थी के अगले दिन यानी डेढ़ दिन की स्थापना में अगले दिन विसर्जन किया जाता है। जो भक्त डेढ़ दिन पर विसर्जन करते हैं वो गणेश भगवान की पूजा करने के बाद प्रतिमा को मध्याह्न के अगले पहर में विसर्जित कर सकते हैं। ऐसे में आप 8 सितंबर रविवार को दोपहर एक बजकर उनचास मिनट से शाम छह बजकर पच्चीस मिनट के बीच में विसर्जन कर सकते हैं। तीसरे दिन विसर्जन करने के लिए 9 सितंबर सोमवार को आप सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से शाम सात बजकर तिरपन मिनट के बीच में विसर्जन कर सकते हैं। यदि पाँच दिनों के लिए गणपति बप्पा विराजित किए हैं तो पांचवें दिन यानी 11 सितंबर बुधवार को आप सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट से शाम सात बजकर बावन मिनट के बीच में विसर्जन कर सकते हैं। सातवें दिन विसर्जन करने के लिए 13 सितंबर शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से रात नौ बजकर उन्नीस मिनट के बीच में विसर्जन कर सकते हैं। यदि विसर्जन से और स्थापना से संबंधित जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर भी जरूर कीजिएगा।